वेरी गूड आफ्टरनून तो अल आफ यू विध्यात्यमित्रान नो आपले प्रिवेस लेक्चर मदे आपन सेल्प इंडक्टन्स हाँ टॉपिक टीज़के लाउता तैचा अधी न्यूच्वल इंडक्टन्स हाँ टॉपिक टीज़के लाउता आज आपले एक मेंड फैना चाह तो मंजथीतरन मेंटे अब मैंगी क्यानिकल मुशन मैंची क्यूंती उनर्जी काये घ्वेकर इनर्जी समझेकल मुशन मंजज़का जते काये wonder एंग आज आज यह आपलोवेशन प्रूब करों दाना रख है यह डेरिवेशन मंधे मतले अगे नहीं का self-inductance, self-inductance जा प्रकारे electrical energy मदे work करतो, कि वाद जो role play करतो self-inductance electrical energy मदे जो role play करतो, तोच role, mass mechanical motion मदे play करते यल उठा play करते, electrical energy मदे, तो mass उठा play करते, mechanical motion मदे बराबर, mechanical motion is related to kinetic energy, हे शब्द परे लख्षा ठ्रहुजा, आता तुम्ही यावर question लिगा, मग आपन याला पूरुन ना explain करू, लिगा, show that, show that self-inductance in bracket yal, plays a role in electric circuit, sorry, electrical energy, plays a role in electrical energy same as that of mass, same as that of mass, same as that of mass in mechanical motion, आता इकर लख्षा देजा, तुम्ही जे वा फोन चार्जिंग ला लावता फोन का लावतो आपन चार्जिंग ला फोन लावतो बराबर फोन चार्जिंग ला लावले बराबर जिथा आपन आपन आपना चार्जर कनेक्ट करतो त्या चार्जर चा थ्रू सप्लाय आप लिया मोबायल लाला मझे होल्टेज पनाला करंड पनाला अग तो होल्टेज की वह करंड एक नसले जमत नहीं होल्टेज करंड दो नहींपाई है बराबर तुम्चा घरची अगाशोई श्ली दो खाता है जैध करन्गा अग फ़बाइल चैर्जर होल्टेज पन करणड पन मुबाइल लावल्या बराबर तो तो चार्ज होत नहीं कही ताइं मला पने विद रिस्पेक्ट टाइम ऍथिक हुन अ काईंस्टन्रेज तो टाइम होत नहीं तो sth तो full charge होई परेंत voltage आने current हे constant होता time constant होता गा तीन वास्ता लावला साड़े तीन वास्ता full charge जाला time कुटा constant है time तो change होता आला बराबर एक हां concept सेकड आता mobile full charge जाला नंतर आपन आपलो work done करूशक्तो आपन आपलो work perform करूशक्तो mobile charge जाला आपन जू में आपको रून tuition अटेंड गरूशक्तो होन वर बोलूशक्तो बराबर मंजेच work हे कोना-कोना और डिपेंड आला voltage, current आनी time work कोना और डिपेंड आला voltage, current and time in electrical language लक्षा देता हैगा तुम बनान सर work, voltage, current सा काई संबंधा है तमी electrical बदल बोलता हो है current तुमाला cell inductance है मतला है electrical energy मदे सांगा मनून में ये तुमाला एक्जाम्पल दिलाओ electrical energy ओके current current बोजियर सर्थीट दें EMF इस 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 तो ताल चिकलाया पन minus L बाहर एना integration 0 to I0 IDI ओके तो विद्यात्यमित्रान नो इत परेंत आदी आपले लियाएचाहे बट त्या आदी तुमाला थोड़ी थेरी लियाची आए देयाओ थेरी लियाओ when current is flowing through the circuit when when current is flowing through the circuit then EMF is induced when current is flowing through the circuit then EMF is induced and work is performed and work either that work done at time t is given by work on our dependence on our voltage current time but e equal to minus l di by dt previous lecture e value put dt dt gate has a small work total work 0 to i0 d w c value put minus l constant in integration w equal to minus l integration 0 tends to i0 आई डियाए हे लिमिट जितर्स ते डिपनेट इंटिग्रल बरबर मैं मदे चाप्टर खाला आपला आता इक लप्षिर आपला सौल कसा करूँ अजो डबलुब य सिज माइनस यल अजिट आई डिया हे ओंजे फॉर्मुला एकस डियोग ते लिमिट तर जचा एकस डियोग और आ है इंटिग्रेशन लेश्ट जितर्स जा इन अभर्मुला बट इप्लस शीयोग जी अखिर में लिमिट तर जा शाथ एकस डियोग अश्ट तसा इते काया है आया है ता आय रेस तू पन वन अचाहे काई ना आय रेस तू 1 प्लस 1 अपन 1 प्लस 1 by using this formula limit आय अपली 0 to i0 work as it is minus l as it is i चाह स्क्वेर अपन 2 limit 0 to i0 math मजे थोड़ डायरेक्ट स्वाल केला ता चालते physics मजे नहीं करा चाहा derivation पूर्ण एक्स्प्रेन करूंदा खवला के physics मजे w as it is 1 by 2 sin कुंती तर minus यल काहे रहाला i2 0 tends to i0 त्यान अंतर आपन लिमीट पूटप करता स्तों काहे अस्ते लिमीट अपली अपर लिमीट माइन अपर लिमीट पूट करो minus 1 by 2 यल i मदे अपर लिमीट कुंती आए i0 ता i चाट इकानी जर मी i0 पूट केला i0 square minus i मदे 0 0 square upper limit minus lower limit minus 1 by 2 यल काहे रहाला फक्त i0 square नाउ यला मी मौड मदे लिमीट तो तो minus चाहे रहाला plus ओके आतारजी अस्ते चिकलोई आपर वर्गडन मन्जेज काहे एनरजी आपले अमदे जयोडी एनरजी रहाना तेवड़ाच आपन वर्गडन करू शक्तो we know that शली तो नाउ वर्गडन इक्वड़ टू एनरजी अस्ते बट आपन हाँ कुंत्या फॉर्म मदे टीच करता हो इलेक्ट्रिकल फॉर्म मदे तो ही ते लिनार मी वर्गडन इक्वड़ टू इलेक्ट्रिकल एनरजी इलेक्ट्रिकल इनरजी नाउ यल आई जिरो स्क्वेर ओके याला दिव आपन इक्वेश्चन वन राइट डान इस फास्ट तो विद्ध्यार्थिमित्रान नो आपन फक्त काई फाइंड आउट के लग इलेक्ट्रिकल स्थारिकित आला अपला इन टम्स आप इंडक्टन्स आपने लग प्रूट काई करूं प्रकारे इंडक्टन्स इंपॉर्टन रोल प्ले करतो इलेक्ट्रिकल सर्कीट मदे त्याज प्रमाने मास्क हां इंपॉर्टन रोल प्ले करतो मेकेनिकल मोशन मदे बराबर लिहां but mechanical motion is expressed in terms of kinetic energy but mechanical motion is expressed in terms of kinetic energy. Therefore, kinetic energy equal to 1 by 2 ym v square equation 2. Kinetic energy formula 1 by 2 ym v square mechanical motion is kinetic energy. In order to compare, when we compare to mechanical motion, we have mass of electrical energy and electrical circuits. ym v square to i square 1 by 2 1 by 2. Okay. Kinetic energy is equal to 1 by 2 ym v square. By comparing these two equations, it can be clear that by comparing these two equations, it can be clear that by comparing equation 1 and 2, it can be clear that self-inductance play a role in electrical circuit, same as that of mass in mechanical motion. Okay. By comparing this 2-ym v square. So, try again comparing this to the R to D to D to D to D to D. You can?